प्रोटेस्ट की वज़े से एक लड़की के बॉइफ्रेंड को उठा कर एक कल्ड में डाल दिया जाता है उसे बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है पर उसे बचाना है बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ड था कैस में उस सक्सेड हो पाएगी यह हम आज के हमार मुवी कॉलनिया 2015 की एक थ्रिलर रोमांटी मुवी में देखेंगे यह मुवी एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ट है जो इसे और भी जादा इंट्रेस्टिंग बनाती है अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीजे से लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा अब बिना किस दरीके एक्स इस प्रोटेस्ट में पोस्टर बनवाने का काम हमारा में क्यारेक्टर करता है इसका नामें डैनियल ऐसा ही प्रोटेस्टो कर रहा था तभी उसकी एरोस्टेस गर्फ्रेंड वहाँ पर आ जाती है उसे सप्राइस देती है यह हमारी और एक में क्यारेक्टर है और इसका ना प्रोटेस्ट करने वाले अपने फ्रेंट से मिलवाने के लिए नियीज लिए का गया और उसने बहुत अच्छी में डैन Totally से नहीं था बस नेल चाहता था कि लीना हमेशा हुसी के साथ रहे है पाइस कि अन्दर घोसाई है जो भी लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन सब को अरेस्ट कर रहे है तो जल्दी से उन्हें हाँ से भागना पड़ेगा ये स्टीट पर आये तो स्टीट पर सरे आम लोगों को अरेस्ट किया जा रहा है इस अब देखकर डैनियल इसकी फोटो लेने लगता है वो इने सब को एक्सपोस करने वाला था इस तरीके की फोटो लेते हुए आर्मी वाला ने उसे देख लिया जल्दी से उसे अरेस्ट कर लेते है इसके बाद एक ओपन ग्राउंड में उन्हें लाया गया अगुस्टो के लोगों ने प्रोटेस में से एक आदमी को अपने साइट पर कर लिया था प्रोटेस में जो भी लोग साथ दे रहे थे उन सब को अरेस्ट करने का काम वो कर रहे थे या आदमी डैनियल को भी पहचान लेता है इसके बाद उसे एक एम्बूलन्स में डाल कर रूर लेकर जाते है लीना इसका इस्सा नहीं थी तो उसे छोड़ दिया जाता है डैनियल को फिर बहुत टॉर्जर किया गया पुछते हैं यह तुम्हारे साथ और कौन था पर डैनियल कुछ भी नहीं बताता लीना फिर प्रोटेस्ट के हेड के पास गई और सारी सिचुएशन समझाए वह यहते हैं कि डैनियल को हमें बचाना चाहिए प्रोटेस्ट का हेड़ गयता है कि डैनियल तुमसे मुझसे सबसे प्रोटेस्ट बहुत जादा बढ़ा है इसमें हमें सैक्रिफाइस तो करना ही पड़ेगा यह डैनियल की कुछ भी हेल्प नहीं कर सकते पर डैनियल कहा है इसके बारे में उन्होंने लीना को इनिफॉर्मेशन दे दी दूसरी तरफ डैनियल को बहुत ही जादा टॉर्चर किया जा रहा था उसकी पूरी मेंटल हालत खराब हो रही थी डैनियल जहाँ पर गया हुआ है इसके बारे में और भी इन्फॉर्मेशन निकलवाने के लिए लीना एक आदमे के पास जाती है उस आदमे का ओफिस भी बग किया गया था तो टेप रिकॉर्डर लाकर वो लीना को सारी इन्फॉर्मेशन बताता है उसने कहा कि एक प्लेस है जिसका नामे कलोनिया वहाँ का हेड पॉल उसे के पास ये सारे सोलजर जाते है उसने उसकी लोकेशन वे गरह बता दी और कहा कि वो एक कल्ट है जो क्रिश्यानिटी को मानता है तो वहाँ पर आसने से घुश सकती हो एक बार तुम चली गई तो वहाँ से वापस आना बहुत ही जाद मुश्किल है लीना का कैप्टन ने बहुत ही अच्छा फ्रेंड था तो कहती है कि एक विक में वापस आ जाओंगे और कैप्टन भी उसके लिए कवर करता है इसके बाद वो कलोनिया के लिए चली गई वहाँ पर एक बुड़ी औरत थी जिसका नाम था गीजला गीजला सब लड़कियों को कंट्रोल करती थी तो लीना को भी उसने अंदर ले लिया इसके बाद पॉल से मिलवाने के लिए उसे वो लेकर जाती है पर एक छोटा सा बच्चा रोते-रोते बहार आया या इस जगह अबर पॉल छोटे बच्चों का शोशन करता था वो जब लीना से मिला तुसे पुछता है कि तुम ये जॉइन क्यों करना चाहती हो लीना कहती कि मैं बाकी वर्ल्ड से तंग आ चुकी हूँ मैं भी इस वेक को अपनाना चाहती हूँ मैं सिर्फ आप के लिए यहाँ पर आई हूँ बॉल कन्विंस नहीं हो रहा था तो लीना से कहा अपने कपड़े निकालो उसे लग रहा था कि लीना का बॉइफ्रेंड है पर लीना उसे कन्विंस कर देती है यहाँ पर वो सिर्फ कुछ सीखने के लिए आई है इसके बाद लीना को बाकी लड़कियों के पास बंकर में लेकर जाया जाता है यहाँ पर उसकी एक फ्रेंड बनी जिसका नाम था डॉरती डॉरती बहुत ही एक्साइडेड थी क्योंकि उसकी शादी होने वाली है यहाँ पर आदमी और और औरतों को मिलना अलाउड नहीं है तो लीना ने पूछा कि यह कैसे पॉसिबल है डॉरती ने कहा कि कोई भी जब इंपोर्टन आदमी आता है तो सब लोग एक दूसरे में मिल जाते है अपने हजबन से ऐसे ही हो मिली थी पर उस बात को तीन साल हो चुके है पर एक दूसरे से बहुत ज़ादा प्यार करते है इनने फिर एक गोली दी जाती है जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं है की करती क्या है अगली दिन इनसे बहुत ज़ादा काम करवाया क्या लिना पानी मांगती है तो उसे पानी भी दिया नहीं जाता इसे के पैरलल में हम डैनियल की बहुत ही जादा खराब हाला देख सकते हैं डॉक्टर ने पॉल से कहा क्या वे पूरी तरीके से अबनॉर्मल हो चोगा है पॉल कहता है कि मैं इसे कॉलनिया लेकर जाओंगा वहाँ पर कुछ ना कुछ तो एक काम कर पाएगा एक्च्वल में डैनियल से अबनॉर्मल होने का ढोंग कर रहा था सब कुछ नॉर्मल था नेकसिन में हम देखते हैं कि एक आदमी की डेथ हुई थी पॉल सब के सामने ब्रिटेंड करता है कि उसके साथ वो बात कर सकता है वो हमेशा सब को बताता था कि कॉछ डैरेक्ली उसके थूस सब लोगों से पात करता है अब डेड आदमी उठकर तो बात नहीं कर सकता पर पॉल के एक आदमी ने का कि हमारे कम्यूनिटी में बहुत ही जाथा पाप है और इसी वज़े से आदमी उठा नहीं उल्टा पॉल को और उपर चड़ा देता है डैनल को एक फैक्टरी में एक आदमी के नीचे काम करने के लिए कहा जाता है एक दिन जिसला ने लिना से बात दी कहा कि तुम बहुत ही अच्छा कर रही हो मैंने देखा कि डॉरती तुमारी फ्रेंड बन गई है उसकी शादी होने वाली है और इसके लिए मैं बहुत ही खुश हूँ ये बात सुनने के बाद लिना ने सब कुछ बता दिया ये डॉरती किसके साथ शादी करने वाली है उससे पता नहीं था कि गिजला सिर्फ उससे इंफॉर्मेशन निकलवाना चाहती थी इसके बाद रात में डॉरती को पॉल के पास लेकर जाता है सब लोगों के सामने पॉल गयता है कि ये एक सिनर है हमें इससे पनिश करना पड़ेगा फिर सब आदमी मिलकर उससे पहुत मारते है डॉरती को बाहर जाता देख लीना ने भी उसका पीछा किया था लीना सब आदमियों में डैनियल को भी देख लेती है किसी ने लीना को नोटिस कर लिया तो पॉल लड़कियों के पास आ जाता है वो किसी को भी पहचान नहीं पायता पर एक काम गिजला का था कि कोई भी लड़की पाहर ना निकले उसने फिर गिजला को ये बहुत मारा कलरा जो भी हो रहा था इसके बारे में वो अरसल से पूछती है अरसल ने कहा कि कोई भी लड़की अगर रूल तोड़ती है तो वहाँ पर उसे लेकर जाते है अब लीना को डैनियल से फिर से मिलना था तो रूल तोड़ने के लिए इनके होली वाटर में वो स्वीमी करती है उसे फिर रात में वो पॉल के पास लेकर आते है आज रात डैनियल यहां नहीं था क्योंकि फैक्टरी में छुप कया था वो रात में यहां से निकलने की कुशिश करता है वो एक इलेक्ट्रिक फैंस के पास आया शौक लगने की वज़े से वही पर नीचे गिर कर भेहोश हो जाता है अलाम की वज़े से सब लोग डैनियल को ढूनने के लिए निकल गए थे लिना को सजा नहीं होती सब को लगता है कि डैनियल औरेटी एबनॉर्मल है तो कोई उस पर शक भी नहीं करता अब इसके बाद हम देखते हैं कि ऑगस्टो की सरकार आ चुकी थी और गवर्मेंट का एक बहुत ही इंपोर्टेंट आत्मी पॉल से मिलने के लिए आ रहा था इनकी परेड होती है जहाब और और आतमी एक साथ मिल सकते हैं लीना हर जगा पर डैनिल कोई ढूण रही थी और फाइनल उससे देख लेती हैं इन दोनोंने एक दूसरे के हाथों में हाथ लिया है लीना के बास उनका एक फोटो था जो उससे उस दे देती हैं लीना कहती कि आज रात मेरी ड्यूटी है वहाँ पर मुझे मिलना ये गवर्मेंट ओफिशल यहाँ पर आये हुए थे क्योंकि पॉल कलोनिया के लोगों से वेपन्स बनवाता है एक बॉम भी उन्होंने बनवाय हुआ है इस सब कुछ इस गवर्मेंट को चाहिए था गवर्मेंट ओफिशल ने कहा कि गैस बॉम का हम टेस्ट कैसे करें तो पॉल को आइड़ा आता है इस डैनियल और अबनॉर्मल है उस पर हम टेस्ट कर सकते हैं रात में लीना और डैनियल मिले है डैनिल को बुरा लग रहा था कि उसकी वज़े से लीना यहाँ पर है पर लीना कहती है कि मैंने खुद तुम्हें बचाने के लिए जॉइन किया था डैनियल को अब इस प्लेस के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल गई थी यहाँ पर चलते चलते उसे पता जलता है कि नीचे एक बंकर है इस बंकर को देखने के लिए चला किया तब लीना पर नज़र रखने के लिए जिजला वहाँ पर पहुच गई थी है उसे लेकर जाती है डैनियल को बंकर से बाहर निकलने का रास्ता पता चल गया अगली दि करती है अरसल ने कहा कि मैं जिजला की बेटी हूँ फिर भी जिजला उसे यहाँ पर रहने के लिए मजबूर करती है आज डैनियल पर टेस्ट करने के लिए सब लोग यहाँ पर फसे थे यह एक बहुत ही फईनी रिलेशन्शिप डायना भी हम यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद आज राज जिजला अरसल को लिना के पास लेकर आई अरसल कहती कि मुझे पता है कि पॉल ने तुम्हें मुझे पर नज़र रखने के लिए का है मुझे ये भी पता है कि तुम यहाँ से भागने वाली हो एक्चुल में चल कहा रहा है अरसल प्रेगनन थी पर उसके बॉइफ्रेंड को पॉल ने मार डाला था वो भी यहाँ से निकलना चाहती थी वो इस सब बाते कर रहे थे तभी जिसला यहावर पोज गई डैनियल ने निकाली हुई एक पिक्चर नीचे पड़ी हुई थी जो जिसला नोटिस कर ले थी है अब उसे डारेक्ली पॉल के पास लेकर आया जाता है उसे कुछ भी बताती ने तो पॉल उसे पनीश करने वाला था पर तभी डैनियल वहाँ पर पोज़ गया वो फिर से ढोंग करता है कि वो एबनॉर्मल है पर उसने कहा कि वो पिक्चर मैंने अल्रेडी कही पर देखी थी मेरा बॉस अपने बुक्स में पिक्चर्स रखता है वो फिर उन्हें वहाँ पर लेकर गया और पॉल को लगता है कि डैनियल का बॉस शायद एक गद्दार है डैनियल के बॉस कोई उसने अरेश्ट कर लिया फिर से सब कुछ नॉर्मल हो चुका था लीना अपनी रात की डूटी पर चली जाती है उसके साथ अरसल भी थी तो डैनियल दोनों को लेकर नीचे बंकर में आ जाता है ये जल्दी से वहाँ से निकलने लग गये पर आगे पानी भरा हुआ था अरसल पानी से डरती थी पर फिर भी उसकी मदद करकर उसे वहाँ से निकल लेते है जैसे उपर आये तो कॉलनी के बाहर थे अरसल खुश होकर बाहर जाये लगती है पर वहाँ पर ट्रैस बिचा हुए थे एक रसी से टकराने की वज़े से गुलिया चलती है और अरसल की वही पर डेथ हो गई लीनाओ को इसके लिए बहुत ही बुरा लगता है वो अपने आपको जिम्यदार मान रही थी पर डैनियल कहता है कि इसमें तुमारे कोई भी गलती नहीं है वो फिर डारेक्ली एमबसी के पास आया सारी सिच्वेशन उने समझा देते है एमबसी के लोगों ने भी उनकी बहुत हेल्प की जल्दी से पासपर वनवाय और उन्हें यहाँ से निकालने वाले थे पर नेक्स फ्लाइट है अगले वीक है पैरलल में एमबसी की एक इंप्लाई पॉल को कॉल कर देती है लीना को बता था कि एक वीक तक यहाँ पर वो जिन्दा नहीं रहेंगे तो जल्दी से जल्दी यहाँ से उन्हें निकलना था वो अपने कैप्टन फ्रेंड का शेडूल जान दी थी तो उसे वो कॉल करती है उसने कहा कि मुझे तुमारी हेल्प की बहुत ही ज़ादा जरूरत है उसके आज फ्लाईट थी तो लीना आज उसके साथ ही जाने वाली थी सिफ्टी के लिए के एमबसी का आद में लीना और डैनियल को लेकर जाता है खुफिया रास्तो से उसे एरपोर्ट तक लेकर गया पर तब तक पॉल वहाँ पर पहुच चुका था पॉल और उसके आद में इनका पीछा करते हैं पर कैप्टन ने लीना और डैनियल को भागता देख लिया फ्लाइट को लेट हो रहा था पर फिर भी उनके लिए रुका हुआ था उन्हें जल्दी से अंदर लेकर दरवाजे बन कर लेता है पॉल के आदमी उन्हें बाहर निकलने के लिए कह रहे थे पर लीना कहती हैं कि अगर हम आज यहां से नहीं उड़े तो लोग हमें मार डालेंगे पॉल के इंफ्लूएंस की वज़े से फ्लाइट भी कैंसल कर दी जाती है एक्चुल में कैप्टन अब लीगली उट नहीं सकता पर लीना के लिए हो रिस्क लेता है प्लेन उड़ा कर इने बजा कर वो लेकर गया डैनिल ने जो फोटोज निकाली थी इस वज़े से पॉल का ओपरेशन एक्सपोज हो किया उसे अरेस्ट कर लिया गया और उसकी डेध भी प्रिजन में हुई इसे के साथ आज के हमारी ट्रू स्टोरी पर बेस्ट ये मूवी एंड हो जाती है ये मूवी आखिर में हमें बता कर जाती है कि सचे प्यार की हमेशा जीत होती है मुझे तो इस मूवी में पाइलट फ्रेंड का गैरेक्टर बहुत ही अच्छा लगा अपनी फ्रेंड्शिप के लिए सेफ्टी और जॉब दोनों चीजों को सैक्रिफाइस करने के लिए रेडी था वरना हम हमारे फ्रेंड्स को रूपने के लिए गहते हैं तो पाँच मिनिट वो जल्दी चले जाते हैं अगर इस मूवे में ऐसा होता तो पैचारों बच नहीं पाते हैं तो यही पर आज के वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस लाइक और कमेंट ज़रू करतीजेगा मैं बहुत सारी मूवेज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमो के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये